दोस्तों आज के समय में हर कोई फेसबुक इंस्टाग्राम को यूज़ करते हैं। अगर आप भी फेसबुक या फिर इंस्टाग्राम को यूज़ करते हैं और उसमें आप फ़ोटो वगैरह पोस्ट करते हैं तो इस वीडियो को पूरा देखना। आज मैं आपको इस वीडियो के अंदर एक ऐसा कैमरा ऐप बताऊंगा जिसका इस्तेमाल करके आप DSLR जैसी फ़ोटो शूट कर सकते हैं। दोस्तों हर किसी के पास DSLR कैमरा तो नहीं होता है। अगर आपके पास DSLR कैमरा नहीं है, सिर्फ एक नॉर्मल फ़ोन है जिसका कैमरा भी उतना कोई खास नहीं है, यानी कि आप फोटो को शूट करते हैं तो आपका फोटो जो है उसका जो बैकग्राउंड है वो ब्लर नहीं हो पाता है, यानी कि फोटो का जो क्वालिटी है वो बढ़िया नहीं आ पाता है। तो इस वीडियो को पूरा देखना, क्योंकि आज मैं आपको इस वीडियो के अंदर जो कैमरा ऐप बताने वाला हूं ये इतना कमाल का है कि आप इससे फोटो शूट करेंगे ना तो उसके बाद आपके फोटो का जो बैकग्राउंड है वो बिल्कुल ब्लर हो जाएगा, आपके फोटो का जो क्वालिटी है वो बिल्कुल हाई हो जाएगा, मतलब बिल्कुल फुल एचडी क्वालिटी में आपका फोटो आएगा। तो काफी कमाल का यह ऐप मैं आपको इस वीडियो के अंदर बताने वाला हूं। अगर आप सच में सोशल मीडिया पे अपना फोटो वगैरह शेयर करते हैं तो इस ऐप से आप जरूर से फोटो वगैरह शूट करना, क्योंकि बहुत ही कमाल का ऐप है। चलिए यहां पर मैं ज्यादा तारीफ नहीं करता हूं इस ऐप की, सबसे पहले इस वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों अगर आपने अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो इस लाइक के बटन पर क्लिक करके वीडियो को लाइक कर देना, ठीक है। इस तरीके से लाइक करने के बाद नीचे रेड कलर का सब्सक्राइब बटन देखने को मिलेगा। अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस रेड कलर के बटन पर क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और साथ ही साथ इस घंटी वाले ऑप्शन पर क्लिक करके ऑल पे सेट कर देना। नीचे आकर आपको एक कॉमेंट करना है, यहाँ पर आपको लिखना है कैमरा ऐप। चलिए दोस्तों फाइनली अब मैं आपको उस ऐप के बारे में बता देता हूं। तो दोस्तों उस ऐप को डाउनलोड करने का जो तरीका है वो बहुत ही आसान है। आपको सिंपली करना क्या है, जो वीडियो आप अभी देख रहे हैं इस वीडियो के जो टाइटल है इस पर आपको क्लिक करना है। उसके बाद नीचे आपको एक लिंक मिलेगा, उस लिंक पर क्लिक करके आप उस ऐप को बहुत आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। तो मैंने पहले से अपने मोबाइल के अंदर इस ऐप को डाउनलोड कर रखा है, तो चलिए मैं इसे फटाफट से ओपन कर लेता हूँ। तो यहाँ पर आप ऐप को डाउनलोड करने के बाद कुछ इस तरीके से ओपन करेंगे तो यहाँ पर आपका जो कैमरा है वो ओपन हो जाएगा। जैसा कि यहाँ पर आप देख सकते हैं जो कैमरा है वो यहाँ पर कुछ इस तरीके से ओपन होकर आ जाएगा। अब दोस्तों यहाँ पर आपको सिंपली करना क्या है, आप अपना फोटो शूट करना चाहते हैं या फिर किसी भी चीज का अगर आप फोटो शूट करना चाहते हैं तो उसे आपको यहाँ पर इस तरीके से शूट कर लेना है। जैसा कि यहाँ पर मैं अभी अपने हाथ का फोटो शूट कर लेता हूं। तो इस तरीके से दोस्तों आप भी अपना फोटो या फिर किसी भी चीज का आप जो भी फोटो शूट करना चाहते हैं उसका आप शूट कर लेंगे। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको एडिट का एक ऑप्शन मिलेगा, इस पर आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको नीचे काफी सारे ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे। अब दोस्तों यहाँ पर आपको इस तरीके से स्लाइड करना है, ठीक है। स्लाइड करने के बाद DSLR नाम से एक मोड देखने को मिलेगा, जैसा कि आप देख सकते हैं, इस पे आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको इस तरीके से जो है इसे बढ़ा देना है, ठीक है, इंक्रीज कर देना है। दोस्तों जैसे ही आप इंक्रीज करेंगे तो यहाँ पर आप पीछे देख सकते हैं जो प्लांट था वो बिल्कुल यहाँ पर ब्लर हो गया है। जिस तरीके से DSLR में फोटो का बैकग्राउंड ब्लर होता है उस तरीके से यहाँ पर जो ऑब्जेक्ट था वो बिल्कुल ब्लर हो गया है, आप यहाँ पर देख सकते हैं। दोस्तों यहाँ पर आपको फोटो में जो है फर्क देखने को मिल जाएगा। जो नॉर्मल फोटो होता है वो इस तरीके से होता है, लेकिन यहाँ पर मैंने इस ऐप से फोटो शूट किया है तो अब यहाँ पर आप देख सकते हैं इस तरीके से फोटो शूट हुआ है। तो काफी कमाल का यह ऐप है। अगर आप DSLR के जैसा फोटो शूट करना चाहते हैं तो इस ऐप को यूज कर सकते हैं। इस ऐप का जो डाउनलोड लिंक है मैंने इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, आप वहां से इसे डाउनलोड कर सकते हैं।
दोस्तों डाउनलोड करने के बाद आप इस ऐप से फ़ोटो शूट करेंगे। फ़ोटो शूट करने के बाद आपको सेव करने के लिए यहाँ पर आपको सेव का एक ऑप्शन मिलेगा, इस पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक कर देंगे तो आपका जो फोटो है वो सेव हो जाएगा। जैसा कि यहाँ पर देख सकते हैं सेव लिखा हुआ आ गया है। तो इस तरीके से दोस्तों आप इस ऐप का यूज़ कर सकते हैं। मुझे उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा। Bye bye.